प्रदेश में मानसून के प्रभाव से अनेक स्थानों पर भारी बारिश हो रही है। बस्तर संभाग में कई जिलों के नदी नालों में जल स्तर सामान्य से ऊपर पहुँच चुका है। बीजापुर और सुकमा जिलों में बाढ़ के हालात हैं। इसे देखते हुए मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने उद्योग मंत्री कवासी लखमा को बाढ़ का जायजा लेने के निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री ने बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में राहत और बचाव के सभी जरूरी इंतजाम सुनिश्चित करने को भी कहा है। उधर तेज बारिश से कांकेर जिले के चारामा घाट में भूस्खलन से राष्ट्रीय राजमार्ग क्रमांक 30 पर गाड़ियों का आवागमन बंद हो गया है। प्रशासन द्वारा मार्ग खोलने के लिए प्रयास किए जा रहे हैं। देर शाम तक यातायात बहाल होने की संभावना है। वहीं जांजगीर चांपा की लीलागर नदी में बने एनीकट से गिरकर बहे साढ़े चार साल के बालक का 24 घंटे के बाद भी कुछ पता नहीं चला है। रेस्क्यू के लिए बिलासपुर से एसडीआरएफ की टीम भी पहुँच गई है। वहीं जिले के गोताखोरों के साथ ही स्थानीय पुलिस और गोताखोर बच्चे की खोजबीन कर रहे हैं। इधर राजधानी रायपुर सहित प्रदेश के कई अन्य जिलों में भी बीती रात से रुक रुक कर बारिश हो रही है। मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक निम्न दाब का क्षेत्र बना हुआ है, साथ ही चक्रवाती घेरा निर्मित हो गया है, जिसके कारण प्रदेश के अनेक जिलों में बारिश हो रही है।